हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देख रहे हैं कक्षा-9वी विज्ञान विषय के निदानात्मक मूल्यांकन की जो आपकी बुक है उसके विज्ञान विषय के अध्याय दो के सारे जो प्रश्न हम सॉल्व करेंगे। तो इसका पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। इसका पहला है, दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है। तो दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है विलयन। इसके बाद है विलयन का वह घटक जिसकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है और जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता उसे कहते हैं, तो उसे कहते हैं विलायक। इसके बाद है टिंचर आयोडीन के विलयन में विलय है, तो इसमें विलय होता आयोडीन। अगला है सोडा जल विलयन में विलय होता है, तो सोडा जल विलयन में विलय होता है एच ओ। अगला है वायु एक विलयन है, तो वायु विलयन है गैस में गैस का। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा रिक्त स्थानों की पूर्ति। इसका पहला प्रश्न है विलयन एक मिश्रण है, तो विलयन एक समांगी मिश्रण है, यहाँ आएगा समांगी, विलयन एक समांगी मिश्रण है। इसके बाद है बर्फ, जल तथा जलवाष्प के गुण समान होते हैं, तो बर्फ, जल तथा जलवाष्प के रासायनिक गुण समान होते हैं, रासायनिक गुण समान होते हैं। तीसरा है एक ही प्रकार के कणों से बनने वाले पदार्थ कहलाते हैं, तो एक ही प्रकार के कणों से बनने वाले पदार्थ शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है, शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं। इसके बाद है विलयन के इकाई आयतन में उपस्थित विलेय की मात्रा विलयन की कहलाती है, तो विलयन की सांद्रता कहलाती है, विलयन की सांद्रता कहलाती है। इसके बाद एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने पदार्थ, तो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने पदार्थ तत्व कहलाते हैं, ठीक है, एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने पदार्थ तत्व कहलाते हैं। इसके बाद छठा है दूध एक विलयन है, तो दूध एक कोलाइडी विलयन है, कोलाइडी विलयन है। इसके बाद सातवां है फोम, रबर एवं स्पंज में परिक्षेपण माध्यम होता है, तो परिक्षेपण माध्यम ठोस होता है। अगला है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में परिक्षेपण माध्यम होता है, तो इसमें परिक्षेपण माध्यम द्रव होता है। इसके बाद नौवां है टिंडल प्रभाव विलयन द्वारा प्रदर्शित गुण है, तो टिंडल प्रभाव कोलाइडी विलयन द्वारा, द्वारा प्रदर्शित गुण है, कोलाइडी विलयन द्वारा प्रदर्शित गुण है। तो ये इस प्रकार से रिक्त स्थान में आएंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा हम देखेंगे, तो प्रश्न नंबर जो तीसरा है वह है सही जोड़ी मिलाइए, कॉलम ए कॉलम बी, तो इसकी जोड़ी मिलान कर देंगे। आपको जब आप आंसर लिखोगे कॉपी में तो आपको जिसके सामने जो सही है वही लिखना है। तो इसमें पहला ब्रोमीन, कॉलम ए में है ब्रोमीन, जल, तन्यता मिश्रण, कोलाइड। कॉलम बी में है वायु, धातु, दूध, यौगिक और अधातु।
तो ब्रोमीन जो ये एक अधातु है, ये पहले की जोड़ी इससे मिलेगी। जल यौगिक होता है तो दूसरे की जोड़ी यहाँ मिलेगी। तन्यता धातुओं का गुण होता है तो तीसरे की जोड़ी यहाँ मिलेगी। मिश्रण होता है वायु, जो गैस में गैस का मिश्रण होती है। इसके बाद कोलाइड है दूध, तो इस प्रकार से इनकी यह जोड़ी बनेगी। इसके बाद प्रश्न चौथा है सत्य असत्य। इसका पहला है विलयन की सांद्रता उसके इकाई आयतन या विलायक के इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा है। तो यह कथन सत्य है, यहाँ हम लिख देंगे सत्य। इसके बाद अगला है कोलाइड एक समांगी मिश्रण है, तो यह असत्य है। अगला है किसी भी स्रोत से प्राप्त होने वाले किसी एक पदार्थ के अभिलाक्षणिक गुण असमान होंगे, तो यह भी असत्य कथन है। अगला है मिश्रण का निश्चित गलनांक होता है, तो यह भी असत्य है। इसके बाद है निलंबन के कण फिल्टर पेपर से नहीं निकलते हैं, तो यह कथन सत्य है। ठीक है, तो इस प्रकार से सत्य असत्य वाले क्वेश्चन है। इसके बाद अति लघुत्तरीय प्रश्न में प्रश्न पहला शुद्ध पदार्थ क्या है, तो इसका उत्तर हम लिखेंगे। प्रश्न शुद्ध पदार्थ क्या है, इसका उत्तर है ऐसे पदार्थ जिनके मौजूद सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के होते हैं, शुद्ध कहलाते हैं। एक शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है। दूसरा प्रश्न है क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, तो इसका उत्तर है जब हम अपने चारों ओर देखते हैं तो पाते हैं कि सभी पदार्थ दो या दो से अधिक शुद्ध अवयवों के मिलने से बने हैं। उदाहरण के लिए समुद्र का जल, खनिज, मिट्टी आदि सभी मिश्रण हैं। इसी प्रकार से अन्य विभिन्न वस्तुएं जैसे दूध, जल, वसा आदि भी मिश्रण हैं। ये सभी वस्तुएं विभिन्न पदार्थों के मिश्रण हैं, अतः शुद्ध नहीं है। प्रश्न नंबर तीसरा इसमें है मिश्रण से क्या समझते हो, तो इसका उत्तर है दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के अनिश्चित अनुपात में मिलने से बने पदार्थ जिनमें उनके अवयवों के गुण विद्यमान रहते हैं, मिश्रण कहलाते हैं। चौथा प्रश्न है मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका उत्तर है अवयवों की प्रकृति के अनुसार विभिन्न प्रकार के मिश्रणों का निर्माण होता है। इस तरह मिश्रण के कई प्रकार होते हैं जैसे समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण आदि। इसके बाद अगला प्रश्न है विलयन क्या है, तो इसका उत्तर है विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण समांगी मिश्रण होता है, जैसे नींबू जल, सोडा जल आदि। इसके बाद अगला प्रश्न है तत्व किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर है एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने पदार्थ तत्व कहलाते हैं, जैसे सोना, चांदी, तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम आदि। इसके बाद अगला प्रश्न है यौगिक किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर होगा दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से बने पदार्थ जिनके गुण अपने अवयवों अवयवी तत्वों के गुणों से सर्वथा भिन्न होते हैं, यौगिक कहलाते हैं, जैसे जल, कार्बन डाइऑक्साइड, नमक या सोडियम क्लोराइड आदि।
इसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न है तो इसमें प्रश्न पहला है, एक तत्व अत्यधिक ध्वनिक तथा तन्य है। आप इस तत्व को किस श्रेणी में वर्गीकृत करेंगे? इस तत्व के अन्य अभिलक्षणों को लिखिए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे। तो इसका उत्तर है, इस तत्व को धातु तत्व की श्रेणी में वर्गीकृत करेंगे। इस तत्व के अभिलक्षण निम्नलिखित है। इसमें पहला यह आघात वर्धनीय है, दूसरा यह उष्मा एवं विद्युत का सुचालक है, तीसरा यह चमकदार होता है और चौथा यह सामान्यतः ठोस तथा कठोर होता है। इसके बाद इसका दूसरा प्रश्न है, एक संतृप्त विलयन बनाने के लिए 36 ग्राम सोडियम क्लोराइड को 100 ग्राम जल में नौ सौ तिरानवे केल्विन पर घोला जाता है। इस तापमान पर सांद्रता ज्ञात कीजिए। तो इसका उत्तर, इसको हम हल करेंगे। दिया गया है सोडियम क्लोराइड विलेय का द्रव्यमान 36 ग्राम, जल विलायक का द्रव्यमान 100 ग्राम। अब इसके बाद सूत्र है विलयन का द्रव्यमान बराबर विलेय का द्रव्यमान धन विलायक का द्रव्यमान, क्योंकि हमें विलयन का द्रव्यमान चाहिए तो इसमें विलेय का द्रव्यमान धन विलायक का द्रव्यमान जोड़ देते हैं तो विलयन का द्रव्यमान हो जाएगा। तो विलेय मतलब जो सोडियम क्लोराइड है इसका द्रव्यमान है 36 ग्राम धन विलायक है जल इसका द्रव्यमान है 100 ग्राम, तो 36 धन 100 बराबर 136 ग्राम हो जाएगा। इसके बाद हम लिखेंगे विलयन की सांद्रता, क्योंकि हमें विलयन की सांद्रता ही ज्ञात करनी, तो इसका सूत्र है विलेय का द्रव्यमान गुणा 100 बटे विलयन का द्रव्यमान। ठीक है, यह सूत्र है सांद्रता ज्ञात करने का, विलेय का द्रव्यमान गुणा 100 बटे विलयन का द्रव्यमान। तो यहाँ पे बराबर कर दिया है, विलेय का द्रव्यमान है 36 गुणा 100 बटे विलयन का द्रव्यमान है 136। ठीक है, यहाँ पे बटे 136 हो जाएगा। इसको हल कर लेंगे तो 26.47 आ जाएगा। तो विलयन की नौ सौ तिरानवे केल्विन ताप पर सांद्रता है 26.47 होगी। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न हल होगा। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, मिश्रण एवं यौगिक में, मिश्रण एवं यौगिक में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, मिश्रण एवं यौगिक में निम्नलिखित अंतर है। मिश्रण और यौगिक, तो मिश्रण में हम लिखेंगे दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के द्वारा बिना रासायनिक क्रिया के निर्मित पदार्थ मिश्रण होता है। यौगिक में हम लिखेंगे दो या दो से अधिक तत्वों के रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप निर्मित पदार्थ यौगिक होता है। मिश्रण में हम दूसरा पॉइंट लिखेंगे, इसमें घटकों के गुण विद्यमान होते हैं, जबकि यौगिक में हम लिखेंगे इसमें घटकों के गुण सदैव भिन्न होते हैं। तीसरा है, इसमें घटकों को भौतिक विधियों द्वारा सुगमता से पृथक किया जा सकता है, जबकि यौगिक में हम लिखेंगे इसके घटकों को भौतिक विधियों द्वारा पृथक नहीं किया जा सकता। मिश्रण में हम चौथा पॉइंट लिखेंगे, मिश्रण का संगठन परिवर्तनीय होता है, जबकि यौगिक में लिखेंगे यौगिक का संगठन सदैव स्थायी होता है। तो इस प्रकार मिश्रण और यौगिक में अंतर हम लिख देंगे।
इसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। दीर्घोत्तरीय प्रश्न का प्रश्न नंबर पहला है यह वाला प्रश्न, तो इसका उत्तर हम सीधा देख लेंगे। तो यहाँ प्रश्न पूछे गए हैं, बताइए दूध क्यों प्रदीप्त हुआ तथा इस परिघटना का नाम। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, दूध एक कोलाइडी विलयन है जिसके कण प्रकाश को फैलाने की प्रवृत्ति रखते हैं, इसलिए दूध प्रदीप्त हुआ। इस परिघटना का नाम टिंडल प्रभाव है। इसके बाद ब वाला प्रश्न है, नमक के विलयन के समान परिणाम प्रेक्षित नहीं हुए। तो इसका उत्तर है, नमक का विलयन शुद्ध विलयन है जो टिंडल प्रभाव का गुण नहीं रखता, इसलिए समान परिणाम प्रेक्षित नहीं हुए। इसके बाद सवाल है, क्या आप दूध के विलयन द्वारा दर्शाए गए प्रभाव के समान प्रदर्शित करने वाले दो अन्य विलयन के नाम सुझा सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा कोहरा तथा धुआँ। ठीक है, ये दो अन्य विलयन है, कोहरा तथा धुआँ। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा है, कैल्शियम कार्बोनेट गर्म किए जाने पर यह कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बो कार्बन डाइऑक्साइड देता है। अब इसमें प्रश्न पूछा गया अवाला यह कौन सा परिवर्तन है, भौतिक अथवा रासायनिक? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे यह एक रासायनिक परिवर्तन है। इसके बाद बवाला प्रश्न है, उपयुक्त विधि से प्राप्त उत्पादों से क्या आप एक अम्लीय तथा एक क्षारकीय क्षारीय क्षारकीय विलयन बना सकते हैं? यदि हाँ तो संबंधित का रासायनिक समीकरण दीजिए। तो बना सकते तो हमने हाँ लिख दिया। अम्लीय समीकरण का उदाहरण हो जाएगा CO2 धन H2O, इससे बन जाएगा H2OCO3। क्षारीय विलयन का उदाहरण हो जाएगा CaO धन H2O, इससे बनेगा CaOH2। तो इस प्रकार से हम लिख देंगे। इसके बाद जो प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित को रासायनिक और भौतिक परिवर्तनों में वर्गीकृत कीजिए। तो यहाँ पे जो परिवर्तन दे रखे हैं और हमें इसमें से रासायनिक और भौतिक परिवर्तन अलग-अलग करना है। तो भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है पहला, दूसरा, चौथा, छठा और सातवां, जबकि रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है तीसरा, पांचवा और आठवां। ठीक है, ये रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है और ये भौतिक परिवर्तन के आप इसमें से आसानी से देख सकते हो। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर चौथा है, कोलाइड एवं विलयन को परिभाषित कीजिए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, कोलाइड में जब किसी विलयन में विलेय के कण निलंबन की अपेक्षा इतने छोटे होते हैं कि साधारण आँखों से दिखाई नहीं देते, लेकिन ये प्रकाश की किरणों को आसानी से फैला देते हैं, ऐसे विलयन को कोलाइड विलयन या कोलाइड कहते हैं। उदाहरण दूध, मक्खन, पनीर, जेली, धुआँ आदि। अब निलंबन में हम लिखेंगे वह विषमांगी विलयन जिसमें विलेय के कण आसानी से आँखों से देखे जा सकते हैं तथा ये माध्यम की समष्टि में निलंबित रहते हैं, निलंबन कहलाते हैं। उदाहरण है मिट्टी युक्त गंदा पानी, चौक का घोल आदि। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर पांचवा है, कोलाइड के चार गुणधर्म लिखिए। तो इसका उत्तर है कोलाइड के गुणधर्म, पहला यह एक विषमांगी विलयन होता है, दूसरा, इनके कणों को आंखों से नहीं देखा जा सकता। तीसरा है टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करते हैं। और चौथा, इनको आसानी से पृथक नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार अध्याय दो के भी सारे प्रश्नों को हमने हल कर लिया है। इसके अलावा भी आपको यदि कोई भी परेशानी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।